हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रतिभा। आज हम बनाएंगे बैगन की बहुत ही टेस्टी चटकारेदार चटनी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के बैगन लिए हुए हैं। ये जो बैगनी कलर के बैगन होते हैं वही लिए हैं। एक प्याज है, लहसुन ली हुई है मैंने, थोड़ा सा धनिया है, थोड़े से करी पत्ते हैं, थोड़ी सी मैंने इमली ली हुई है और यहाँ पर काफ़ी सारी हरी मिर्ची ली हुई है। अगर आपकी मिर्ची तीखी हो तो आप कम भी ले सकते हैं। अब हम चलते हैं चटनी बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में हम लगभग एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा तो ये मिर्ची हम इसमें डाल देंगे। मिर्ची को हमने बीच से थोड़ा सा चीरा लगा दिया हुआ था, जिससे कि फ्राई करते टाइम ये उछले नहीं। तो लो फ्लेम में इसे फ्राई करना है। एक चम्मच धनिया के बीज डालेंगे और एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। मसालों को भी हम इसी के साथ हल्का सा भून लेंगे। अब हमने यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली हुई हैं, वो डाल दिया हुआ है। साथ ही साथ करी पत्ता भी डाल दिया हुआ है। ये बहुत ही छोटे-छोटे करी पत्ते हैं, बट इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। ये देखिए, सारी चीज़ों को हल्का सा भून लीजिए। आप देख सकते हैं कि ये चीज़ें जो हैं हमारी मिर्ची, लहसुन अच्छे से भुन गया है। तो मैंने इसे एक मिक्सचर जार में निकाल लिया हुआ है। जब तक ये ठंडा होगा तो उसी कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल और डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा तो ये बैगन हम इसमें डाल देंगे। दोनों बैगन को हमने इस तरह से छोटे-छोटे पीसेज में कट करके पानी में रखा हुआ था, जिससे कि ये काले नहीं हो। ये देखिए, अब हमें बैगन को भी अच्छे से भूनना है तो हम इसमें साथ में थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालने से जो बैगन है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब ढक्कन लगा करके हम इसे दो से तीन मिनट तक ऐसे ही भुनने देंगे। बीच-बीच में आप इसे एक दो बार चला दीजिए। तब तक भूनना है जब तक कि हमारे जो बैगन है वो पूरी तरह से अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो अभी आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारे बैगन है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये जो बैगन है जब ये थोड़े ठंडे हो जाएंगे तो इसे भी हम इसी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक पहले भी डाला था तो नमक ध्यान से डालें। अब इन सारी चीज़ों को हम हल्का सा पीसेंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा ही रखेंगे। पीसने के बाद यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच इमली का पानी लिया हुआ है। तो इमली को हमने पानी में भिगो दिया था, इसके बाद उसका ऐसे पानी निकाल लिया हुआ है और इसे भी हम पीस लेंगे। तो इससे बहुत अच्छी खटास आएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारी चटनी है वो बन के तैयार हो गई है। प्याज को बारीक चॉप करके आपको बाद में डालना है, साथ में नहीं पीसना है। ये देखिए, बाद में हम ये चॉप की हुई प्याज इसमें मिक्स कर देंगे। साथ ही साथ ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और इमली की जो खटास है इसमें वो बहुत अच्छा टेस्ट देती है। आप में से बहुत से लोगों ने कभी Baigan ki chutney नहीं खाई होगी तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। आपको ये चटनी इतनी पसंद आएगी कि आप सब्जी खाना भूल जाएंगे। तो ट्राई ज़रूर करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए।